Hey guys, welcome back to my channel. मैं JINA MAHAPATRA. सो फ्रेंड्स, आपके लिए आज मैं बहुत ही बढ़िया ग्रेवी से भरी mutton curry लेकर आ गई हूँ। सो फ्रेंड्स, इस तरीके से mutton curry खाना कौन पसंद नहीं करता है। ये देखिए फ्रेंड्स, कितनी अच्छी ग्रेवी बनी है। फ्रेंड्स, बहुत ही बढ़िया तरीके से ये वाली सब्जी बनी है। देखिए मटन बहुत ही बढ़िया अच्छी तरीके से पका है। यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, ग्रेवी का तो कुछ जवाब ही नहीं, लाजवाब बनी है। यहाँ पर सारी चीज़ें अच्छी तरीके से रेडी हुई हैं। आलू भी बहुत ही बढ़िया तरीके से पके हैं। तो आलू को मैं आपको दबा कर दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छी तरीके से पके हैं। Mutton curry बनाने के लिए फ्रेंड्स, मटन को आप अच्छी तरीके से धो लें। सो फ्रेंड्स, मटन को अच्छी तरीके से धो लेना है। यहाँ पर मैंने एक चम्मच गरम मसाला डाला। अब मैं एक चम्मच धनिया पाउडर डाल रही हूँ। सो फ्रेंड्स, इन्हीं मसालों को ऐड कर कर बहुत ही बढ़िया ग्रेवी आज हम बनाने वाले हैं मटन की। यहाँ पर हल्दी पाउडर डाल दिया मैंने। अब मैं रेड चिली पाउडर डाल रही हूँ। सो फ्रेंड्स, आप तीखा जितना खाते हैं डाल लें उसी हिसाब से। अब फ्रेंड्स, मैं स्वाद के अनुसार नमक डाल रही हूँ। सो फ्रेंड्स, नमक डालकर हमें इसके बाद इसमें तेल डालना है, तो आप नमक अपने हिसाब से डाल दें। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं सरसों तेल डाल रही हूँ, आप रिफाइंड तेल भी डाल सकते हैं। सरसों तेल से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। अब मैं अच्छी तरीके से मिक्स कर रही हूँ। तो फ्रेंड्स, अच्छी तरीके से मिक्स करके हमें रख देना है दस पंद्रह मिनट। अब फ्रेंड्स, हम दस पंद्रह मिनट अच्छे तरीके से मैरिनेट कर कर रख देंगे ढककर। अब फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने आलू काट लिए हैं। सो फ्रेंड्स, आप अपनी क्वांटिटी के हिसाब से आलू कट कर लें। अगर आप आलू डालते हैं तो प्याज को बारीक कट कर लिया है मैंने, टमाटर कट कर लिया है। सो फ्रेंड्स, टमाटर को मैंने बड़ा बड़ा ही कट कर, कर लिया है, वो अच्छी तरीके से पक जाएंगे। चलिए हम स्टार्ट करते हैं रेसिपी को। अब फ्रेंड्स, यहाँ पर कुकर में मैंने सरसों का तेल ले लिया, तो तेल अच्छी तरीके से गर्म हो गया था। अब इसमें मैं चीनी डाल रही थी कलर के लिए। तो फ्रेंड्स, अगर आप कलर करना चाहते हैं तो थोड़ा सा चीनी एक चम्मच डाल लें। अब मैं यहाँ पर प्याज डाल रही थी। फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने कुछ खड़े मसाले ले लिए हैं, चार पांच दालचीनी ले ली है, दो लौंग लिए हैं और चार काली मिर्ची ली है। तो आप इस तरीके से लिए बहुत ही अच्छी खुशबू आएगी। तो अब मैं अच्छी तरीके से मिक्स करके फ्राई कर रही हूँ। सो फ्रेंड्स, आज मुझसे एक बहुत बड़ी गलती हुई है। <laughs> मैंने सोचा कि मैंने सूट कर दिया है मसाले में क्या क्या डाला है, बट अभी देखा तो सूट नहीं किया था। तो मैं आपको बता देती हूँ, मसाले में मैंने दालचीनी डाली है चार पांच और धनिया डाला है और जीरा अदरक लहसुन डालकर पीस लिया है। तो फ्रेंड्स, मुझे लगा वो वाला वीडियो मैंने शूट कर लिया, बट नहीं हुआ है, तो मैंने आपको बता दिया। तो इस तरीके से आप फाइन पीस ले और जब प्याज अच्छी तरीके से फ्राई हो जाए उसके बाद हमें मसाला डाल लेना है। तो फ्रेंड्स, बहुत ही ईजी तरीका है, एक बार आप पीस लीजिए। अब यहाँ पर फ्रेंड्स पाँच छः मैंने हरी मिर्ची को लंबा लंबा कट कर लिया, तो आप इस तरीके से कट कर लें। तीखा ज़्यादा खाते हैं तो इस तरीके से हरी मिर्ची को कट कर कर डाल दें। तो फ्रेंड्स, मटन में जितना भी डालें आप तीखा उतना ही कम होता है। तो यहाँ पर हरी मिर्ची मैंने डाल दी है। अब फ्रेंड्स, इसमें मैं कोई भी पाउडर मसाला ऐड नहीं कर रही हूँ, जब ज़रूरत होगी तभी करेंगे, चखने के बाद में अभी ज़रूरत नहीं है क्योंकि ऑलरेडी मैं मैरिनेट करते टाइम सारे मसाले मैंने डाल दिए थे। अब फ्रेंड्स, यहाँ पर अच्छी तरीके से मसाला पक चुका है। यहाँ पर मैं आलू डाल रही हूँ, तो आलू को डालकर हमें अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है।
अब फ्रेंड्स स्वाद के अनुसार नमक डाल ली। सो फ्रेंड्स नमक मैं ऑलरेडी डाल चुकी थी मटन में पहले ही मैरिनेट करते टाइम, तो यहाँ पर मैंने आलू और मसाले के हिसाब से नमक डाला है, तो आप देखकर हिसाब से चखकर ही डालें। अब अच्छी तरीके से हम मिक्स कर लेंगे। सो फ्रेंड्स अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद थोड़ी देर ऐसे ही रखना है आलू को, फिर उसके बाद मटन डालना है। तो अभी मैं मटन को डाल रही हूँ। सो फ्रेंड्स मैं नहीं डाल रही हूँ आज मटन, हमारे घर में हमारे जीजा जी आए हैं वो बना रहे हैं। उन्होंने कहा आज मैं बनाता हूँ, आप सूट करो, तो मैं सूट कर रही हूँ, वो बना रहे हैं। बहुत ही टेस्टी बनाता है फ्रेंड्स मटन। सो फ्रेंड्स आप हमेशा हांडी में तो बनाते होंगे, कुकर में एक बार ज़रूर बनाकर देखिए। मटन बहुत ही ईजी तरीके से बनता है और बहुत ही अच्छी तरीके से पक जाता है। अब फ्रेंड्स हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। सो फ्रेंड्स ये कुकर मेरा थोड़ा सा कुकर का माउथ थोड़ा सा छोटा है तो अच्छी तरीके से मिक्स नहीं हो रहा है। आप खुले वाले कुकर में ही बनाएं तो अच्छी तरीके से मिक्स हो जाएगा। सो फ्रेंड्स कुकर में टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, अच्छी तरीके से बनता भी है, पक जाता है। सो फ्रेंड्स यहाँ पर अच्छी तरीके से हमें चला लेना है। चलाने के बाद फ्रेंड्स हमें क्या करना है आगे आप लोग देखिए, स्किप मत करिए इस वीडियो को। ग्रेवी वाली Mutton curry कौन खाना पसंद नहीं करता है, तो फ्रेंड्स सभी करते हैं जो लोग नॉनवेज खाते हैं, तो इस रेसिपी को ज़रूर देखिए, बहुत ही बढ़िया Mutton curry बनने वाली है आज। अब फ्रेंड्स मटन हमने डाल दिया है, सब कुछ डाल दिया, अच्छी तरीके से मिक्स भी कर लिया है। अब फ्रेंड्स यहाँ पर गैस को मैं तेज़ आंच पर रख रही हूँ, जिससे कि मटन में से जो पानी निकलेगा वो अच्छी तरीके से सूख जाए। सो फ्रेंड्स मटन में से जो पानी निकला है उसे सुखाने के लिए यहाँ पर फ्रेंड्स मैं तेज़ आंच पर एक सीटी लगाने वाली हूँ। कुकर का बंद करके, मैं नहीं भाईना लगाने वाले हैं तो मैं मैं की आदत पड़ी है तो मैंने मैं बोल दिया। सो फ्रेंड्स यहाँ पर तेज़ आंच से थोड़ा सा कम अब कर दिया है। अब हम एक सीटी लगाएंगे, जब पानी सूख जाएगा उसमें बॉईल करके पानी डालेंगे। सो फ्रेंड्स बहुत ही ईजी तरीका है, बहुत ही अच्छे से बहुत ही जल्दी बन जाती है वाली Mutton curry. ये देखिए फ्रेंड्स सीटी लगाने के बाद बहुत ही बढ़िया तरीके से मटन पक भी चुका है आधा, और फ्रेंड्स इसकी ग्रेवी बहुत ही बढ़िया बनी है। अब यहाँ पर फ्रेंड्स गर्म पानी हम मिक्स करें। सो फ्रेंड्स इसमें से पूरा पानी नहीं सुखाना था, अगर आपका पानी ना सूखा हो आप इस तरीके से सीटी लगाकर भी बना सकते हैं। फ्रेंड्स हरी मिर्ची हमने और भी डाल दी है, बहुत ही बढ़िया टेस्ट आया था हरी मिर्ची से, क्योंकि तीखा नहीं लग रहा था। अब यहाँ पर कुकर को बंद करके हम दो सीटी लगा रहे हैं। सो फ्रेंड्स जैसा कि मैंने आपसे कहा कि कुकर को बंद करके आ, हमें पानी सुखाना है। सो फ्रेंड्स पानी नहीं सूखा था, बट ग्रेवी बहुत ही अच्छी बनी थी इसलिए हमने नहीं सुखाया था। मसाला अच्छी तरीके से रेडी हो गया था। अब फ्रेंड्स एक सीटी हम लगा रहे हैं यहाँ पर पानी मिलाकर, तो गर्म पानी हमने मिला दिया था। ये देखिए फ्रेंड्स बहुत ही बढ़िया बहुत ही टेस्टी Mutton curry बनकर रेडी हो चुकी है। सो फ्रेंड्स एक बार ज़रूर ट्राई करिए, इस तरीके से Mutton curry बनाइए, बहुत ही बढ़िया Mutton curry बनी है। ये देखिए ग्रेवी तो बहुत ही बढ़िया बनी है। सो फ्रेंड्स इस तरीके से ज़रूर बनाइए, मुझे कमेंट करिए। सो फ्रेंड्स आप लोग बिल्कुल भी वीडियोस नहीं देख रहे हैं, देखिए फ्रेंड्स स्किप मत करिए। मैं बहुत सारी डेली डेली आपके साथ रेसिपी शेयर कर रही हूँ शॉर्ट्स में। सो फ्रेंड्स प्लीज़ देखिए, सपोर्ट करिए। आप लोग बिल्कुल भी नहीं देख रहे हैं, बिल्कुल भी व्यूज़ नहीं आ रहे हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए Mutton curry बनकर रेडी हो चुकी है। कैसी लगी आज मट-, Mutton curry की रेसिपी ज़रूर बताइएगा। चलिए अब फ्रेंड्स मैं आपको चेक कर दिख-, कर दिखा देती हूँ।
वैसे तो फ्रेंड्स ऑलरेडी मैं आपको दिखा चुकी हूँ आगे ही जब mutton curry की रेसिपी आपके साथ शेयर करने वाली थी। यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स मटन बहुत ही अच्छी तरीके से पक चुका है। तो आप इस तरीके से बहुत ही इजी तरीके से मटन को बना सकते हैं। सो फ्रेंड्स मैंने इसमें ओनली दो सीटी लगाई है, बहुत ही बढ़िया तरीके से ये मटन पक गया है। तो फ्रेंड्स अगर आपके वहाँ के मटन चार पाँच सीटी में पकते हैं तो चार पाँच सीटी में पका ले, तो यहाँ के मटन बहुत ही जल्दी से पक जाते हैं। यहाँ पर फ्रेंड्स आलू भी बहुत ही अच्छी तरीके से पक चुका है। बहुत ही इजी तरीका है फ्रेंड्स, ज़रूर ट्राई करिएगा। I hope कि फ्रेंड्स आज की ये रेसिपी आपने पूरी देखी। सब्जी बहुत ही ज़्यादा गर्म है तो पकड़ में नहीं आ रही है, मटन भी बढ़िया पका है। फ्रेंड्स प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए। टेक केयर फ्रेंड्स, अपना ख्याल रखिए।